Attributive का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Attributive का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो किसी ठहराव को Attributive कह सकते हैं, इसके अलावा गुण सूचक या गुणवाचक या विशेषक को हम Attributive कहते हैं। यानी कि जैसे हम किसी चीज़ को अच्छा या बुरा बताते हैं तो वो एक उसका Attributive है। या फिर कोई चीज़ पुरानी है, जैसे कि पुराना घर है, तो घर जो है वो एक संज्ञा है और पुराना जो है उसका एक Attributive है, यानी कि उसका गुणवाचक है या विशेषक है। तो Attributive का मतलब होता है गुणवाचक या विशेषक, यानी कि जो किसी चीज़ की विशेषता बताए उसको Attributive कहते हैं। यानी कि Attributive refers to a grammatical construction in which an adjective और नाउन डायरेक्टली मॉडिफाइज और डिस्क्राइब्स अनदर नाउन। यानी कि Attributive का ग्रामर में ऐसा कंस्ट्रक्शन होता है जिसमें कोई एडजेक्टिव या नाउन डायरेक्टली मॉडिफाई करता है किसी दूसरे नाउन को, और वो आमतौर पर उससे पहले आता है, यानी कि typically appearing before the noun it modifies. जैसे कि हम कह सकते हैं ग्रीन एप्पल, तो ग्रीन एप्पल में ग्रीन जो है वो Attributive है। और जैसे ओल्ड हाउस कहें तो ओल्ड जो है वो Attributive है, यानी कि जैसे पुराना घर गुणवाचक संज्ञा वाक्यांश का एक उदाहरण है, तो आप कह सकते हैं old house is an example of an attributive noun phrase.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।